Hello everyone, Civilstap Himachal YouTube channel पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Good evening. तो आज का जो सेशन होने वाला है इसमें हम कंप्यूटर के एमसीक्यू डिस्कस करने वाले हैं। तो लास्ट दो क्लासेस में भी हमने कंप्यूटर के ही क्वेश्चन डिस्कस किया था, तो ऑलमोस्ट थर्टी एमसीक्यू हम डिस्कस कर चुके हैं। साथ में उसके साथ जो उसकी बेसिक इन्फॉर्मेशन थी, एडिशनल इन्फॉर्मेशन थी, वो भी हम साथ साथ डिस्कस करते हैं। तो आज के सेशन में भी टोटल फिफ्टीन क्वेश्चन हैं और उनके साथ जुड़ी जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन है प्लस जो ऑप्शंस में जो भी होगा उनकी डेफिनेशंस वगैरह, वो सब कुछ आज की सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो के एंड तक आपने जुड़े रहना है और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके अलावा एक और इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूं कि जितने भी क्लरिकल लेवल के एग्जाम्स हैं, जैसे सेक्रेटरीट क्लर्क हो गया, हाई कोर्ट क्लर्क का पेपर है, सब इंस्पेक्टर का पेपर है, JOIT का पेपर है, पटवारी का जो पेपर है, इन सभी एग्जाम्स के लिए जो बोर्ड बोर्ड कवर करवाता है, हमीरपुर बोर्ड जो एग्जाम कंडक्ट करवाता है, इन सभी एग्जाम्स के लिए हमने एक नया यूट्यूब चैनल भी शुरू किया है, जिसकी इंफॉर्मेशन आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत जल्द मिल जाएगी। यानी कि जो हमारे ये वाले जो सेशन सेशंस हैं ये अब वो वाले चैनल पे चलेंगे, ठीक है। तो ये चैनल डेडिकेट रहेगा एचएस के लिए और बाकी जितने भी एग्जाम्स हैं जो हमीरपुर बोर्ड द्वारा कंडक्ट करवाए जाते हैं उनके लिए एक अलग से चैनल बन जाएगा, ताकि आपको उन वो स्पेसिफिक वीडियोस आप वहां पे देख सकें। तो सारी प्लेलिस्ट वगैरह सारी उसी में ही हम बनाएंगे। तो मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट वीक से क्लासेस जो है वो उस चैनल पे होना शुरू हो जाएंगी और उसकी इन्फॉर्मेशन आज शाम तक आप सबको प्रोवाइड करवा दी जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल के द्वारा। तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का सेशन। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे कि which of the following device enabling data transfer between two different networks. कौन सा डिवाइस चाहिए होता है दो अलग नेटवर्क्स में अगर मुझे डेटा ट्रांसफर करना है तो उसके लिए मुझे कौन सा चाहिए होगा इनमें से device? Plotter, bridge, gateway, path. Plotter, bridge, gateway और पाथ, ये चार ऑप्शंस हैं आपके पास। क्वेश्चन क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि अगर मुझे डिफरेंट नेटवर्क्स में डेटा ट्रांसफर करना है तो इनमें से कौन सा डिवाइस मुझे चाहिए होगा, ठीक है। क्या आंसर रहना चाहिए वैसे इस सवाल का, जल्दी से मुझे आंसर करिए। आपके पॉइंट ऑफ व्यू से इसका आंसर क्या होना चाहिए? तो काफी डाइसी आंसर्स आ रहे हैं अभी। चलो देखो, पहले तो एलिमिनेशन करते हैं ना। ऑप्शन ए नहीं हो सकता है क्योंकि ये प्लॉटर होता है, it is a type of printer, है ना, प्रिंट करने के लिए यूज किया जाता है। बड़े बड़े ब्रोशर्स अगर जब हम है ना होर्डिंग्स वगैरह प्रिंट आउट करते हैं वो हम प्लॉटर की हेल्प से करते हैं। पाथ होता है रास्ता, तो ये कोई डिवाइस नहीं है पहली बात तो, ठीक है। उसके बाद ब्रिज और गेटवे की बात करें तो ब्रिज का काम क्या होता है?
ब्रिज का काम क्या होता है? देखो नॉर्मली ब्रिज क्या होता है, एक शोर से दूसरे शोर से जोड़ने के लिए जो हम बनाते हैं उसे ब्रिज बोलते हैं। उसी तरीके से एक नेटवर्क से एक नेटवर्क को दूसरे नेटवर्क के साथ जोड़ने के लिए हम यूज करते हैं ब्रिज का। ठीक है, ब्रिज का यूज कहाँ कहाँ होता है? दो अलग अलग नेटवर्क्स को जोड़ने के लिए। ठीक है, गेटवे क्या चीज होती है? गेटवे का मतलब होता है गेटवे, देखो नॉर्मल सी बात है, गेट से बना गेटवे, तो गेट खोल के हम दूसरे नेटवर्क में एंटर करते हैं ना। एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क पे एंटर करने के लिए हम यूज करते हैं गेटवे का। Entrance to the another network, entrance to the another network, उसके लिए किसका यूज किया जाता है? गेटवे का यूज किया जाता है। तो ब्रिज का काम होता है कनेक्ट करना और दूसरे नेटवर्क में जाना, उसके लिए किसका यूज किया जाता है? गेटवे का। और अगर डेटा ट्रांसफर करना है तो मुझे क्या चाहिए होगा? गेटवे चाहिए होगा, क्योंकि ब्रिज सिर्फ कनेक्ट करता है डिफरेंट नेटवर्क्स को, लेकिन गे, गे, गेटवे का काम क्या होता है? Entrance to the another network. तो डेटा ट्रांसफर करने के लिए मुझे दूसरे नेटवर्क में जाना पड़ेगा अगर इंटर नेटवर्क मुझे कम्युनिकेशन करना है तो। तो इसका आंसर होगा गेटवे। समझ आ गया भाई सभी को? ये क्वेश्चन क्लियर है? इसका आंसर होगा जी, हाँ बिल्कुल, शोभित ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, plotter is high quality vector graphics, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जी, क्या लिखा हुआ है, what is the default the cell content alignment in Excel. अब ये क्वेश्चन जो है ना, ये पेपर में बहुत बार पूछा गया है, एग्जाम्स में बहुत बार पूछा गया। 939 में ये क्वेश्चन था, 1000 वाले में ये क्वेश्चन था। अभी जो आपका एग्जाम होगा होना है, हो सकता है उसमें भी इस तरीके का कोई क्वेश्चन आ जाए आपको, ठीक है। कंटेंट अलाइनमेंट क्या रहती है एमएस एक्सेल में? एक्सेल में जो कंटेंट की अलाइनमेंट होती है वो क्या रहती है? हाँ जी, क्या रहेगा इसका आंसर? लेफ्ट अलाइंड है, सेंट्रली अलाइंड है, text left aligned and numbers right aligned, text right aligned and numbers left aligned. Good, शाबाश, काफी स्टूडेंट्स का सही आंसर भी आ रहा है, क्या बात है जी। बिल्कुल रहेंगी, बिल्कुल रहेंगी, हाई कोर्ट के लिए भी यही क्लासेस ही रहेंगी। जो हाई कोर्ट क्लर्क का पेपर है उसमें लैंग्वेज का कुछ नहीं आएगा, उसमें बेसिक कंप्यूटर स्किल्स है। तो ये अभी मैं बेसिक कंप्यूटर से ही करवा रहा हूँ, तो ये इसमें हेल्प करेगा आपको हाई कोर्ट वाले एग्जाम में भी, ठीक है। चलिए, तो इसका जो आंसर होने वाला है बेटा वो रहने वाला है ऑप्शन नंबर सी। जो टेक्स्ट होता है वो हमेशा जैसे ऐसे सेल बने होते हैं ना, इस तरीके से सेल बने होते हैं, एक्सेल में स्प्रेडशीट इस तरीके से होती है। अगर आप कोई नाम लिखोगे, मान लो मैं संदीप लिखता हूं तो वो लेफ्ट अलाइंड होगा इस तरीके से। अगर मैं मान लो कोई नंबर लिखता हूं तो वो इस तरीके से अलाइंड होगा ऐसे, ठीक है जी, इस तरीके से अलाइंड होगा। Civilstap लिखना है इस तरीके से लेफ्ट अलाइंड होगा। तो जो टेक्स्ट होता है वो लेफ्ट अलाइंड होता है और जो नंबर्स होते हैं वो ऐसे राइट अलाइंड होते हैं। I hope आपको ये चीज समझ आ गया होगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए क्या लिखा हुआ है, which of the following is used to switch between open programs. ऐसा कौन सा शॉर्टकट किया जो ओपन प्रोग्राम्स में स्विच करने के लिए काम आता है? ओपन प्रोग्राम्स को स्विच करने में जो काम आता है वो कौन सा हमारे पास सॉफ्टवेयर वो होता है, ऑप्शन होता है जी, शाबाश।
क्या करेंगे उसके लिए हम? Control plus tab, alt plus tab, shift shift plus tab and control plus alt. Use किया कभी जिंदगी में ये चीज, इस चीज का? जल्दी से बताइए क्या इसका यूज किया है आपने? मैं इसका यूज करके भी दिखाऊंगा आपको, ठीक है, मैं इस पे ही इसका यूज करके दिखाऊंगा। वन सेकेंड, यूज किया होगा, ऑब्वियसली किया होगा। जैसे ये देखिए जी, इसको अगर मैं बंद करता हूँ वन सेकेंड, तो ये मेरे पास एक फाइल ओपन है ना, तो अगर मैं यहाँ पे ऑल्ट प्लस टैब दबाऊं तो ये देखो ये अलग से तीन ओपन प्रोग्राम ओपन हो चुके हैं, तो मैं कहीं भी जा सकता हूँ। अगर मुझे गूगल पे जाना है, ये देखो गूगल पे आ गया। अब मैं चाहूँ कि मुझे फिर से अपना पीपीटी पे आना है तो मैं पीपीटी पे आ सकता हूँ। तो मैं सिर्फ ऑल्ट और टैब दबा रहा हूँ, बस ऑल्ट और टैब का यूज कर रहा हूँ, तो इस तरीके से होता है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा that is option number A. इसका जो आंसर होने वाला है बच्चे ऑप्शन नंबर ए होने वाला है। तो I hope ये वाला क्वेश्चन भी आपको समझ आ गया होगा, ऑल्ट प्लस टैब। चलिए अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं जी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? What is the main protocol used to access the data on WWW? World wide web के ऊपर यानी कि इंटरनेट के ऊपर कौन सा प्रोटोकॉल यूज किया जाता है डेटा के लिए, डेटा को एक्सेस करने के लिए? बताइए इसका क्या आंसर होने वाला है भाई, सभी बताइए क्या आंसर होगा इस सवाल का। डेटा को एक्सेस करने के लिए डब्ल्यू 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 पे। वेरी गुड वेरी गुड। देखो पहली बात तो FTP, file transfer protocol, files को ट्रांसफर करने के लिए जो हम प्रोटोकॉल यानी कि सेट ऑफ रूल्स जो हम यूज करते हैं उसको बोला जाता है एफटीपी, उसको हम बोलते हैं फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है। उसके बाद आता है HTML, HTML hyper text, hyper text markup language. तो ये जो एचटीएमएल होता है इसका काम क्या, काम क्या होता है, जो वेब पेजेस होते हैं उनको डिजाइन करना, उनको क्रिएट एडिट डिजाइन करने के लिए हम यूज करते हैं एचटीएमएल का। तो एक लैंग्वेज है, ठीक है। उसके बाद आता है एचटीटीपी, इसका मतलब होता है hyper text transfer protocol, transfer protocol, ठीक है। तो इसका काम होता है जी डेटा एक्सेस जब भी आपने करना हो इंटरनेट पे, ओवर द इंटरनेट, WWW मतलब वर्ल्ड वाइड वेब पे, तो इसका आंसर तो यही रहने वाला है एचटीएमएल, ठीक है, सॉरी एचटीटीपी। अब अगर हम बात करें एसएमटीपी, तो इसकी फुल फॉर्म होती है जी simple mail, simple mail transfer protocol. जो हम ईमेल वगैरह सेंड करते हैं ठीक है, ओवर द इंटरनेट, तो उसके लिए जो प्रोटोकॉल होता है कि किस तरीके से वो ट्रांसफर होगा सारा का सारा डेटा, उसके लिए जो प्रोटोकॉल्स हैं उसको बोला जाता है SMTP, simple mail transfer protocol. ठीक है, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। चलिए नेक्स्ट देखो जी, IP address 234.7.8.90 belongs to which class? किस क्लास से बिलोंग करता है ये वाला आईपी एड्रेस? ये क्वेश्चन मैं इसलिए करवा रहा हूं क्योंकि प्रीवियस ईयर में ये क्वेश्चन पूछा गया है एक बार, तो आपको क्लास का पता होना चाहिए कि कौन सी क्लास में कौन सा आईपी एड्रेस रहता है। तो थोड़ा बेसिक इंफॉर्मेशन दे देता हूं। ये IPv4 है, इंटरनेट इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4, ठीक है, जिसमें two raise to power thirty two IP addresses होते हैं। ठीक है, इसका जो एक है, देखो तीन पॉइंट दिख रहे होंगे, यानी कि चार पार्ट किए गए हैं इसके। तो जो वन पार्ट होता है, ये वाला जो पार्ट होता है OCTET बोला जाता है इसको, ऑक्टेट बोल सकते हैं, और इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है एट बिट, एट बिट होती है, मतलब एक ऑक्टेट की वैल्यू कितनी होती है, एट बिट। और टोटल जो आईपी एड्रेस होता है वो होता है बत्तीस बिट का, बत्तीस बिट का। आपसे पूछा गया है कि कौन सी क्लास का है ये, कौन सी क्लास का है। वेरी गुड, बच्चे आंसर कर रहे हैं, वेरी गुड, बहुत अच्छे आंसर कर रहे हो जी आप। इसका आंसर बताओ ये कौन सी क्लास है, 234 वाली कौन सी क्लास होती है? पहले ऑक्टेट से पता चल जाता है कि किस क्लास का क्वेश्चन है जी, ये किस क्लास का क्वेश्चन है ये पहले से ही पता चल जाता है। इसका आंसर आएगा जी option number C, class D. ठीक है, इस तरीके से होती है क्लासिफिकेशन जो आपके सामने स्क्रीन के। क्लास ए में कौन से कंसीडर किए जाएंगे, जिसमें पहला ऑक्टेट जो होगा वो जीरो से 127 के बीच होना चाहिए। ठीक है, क्लास बी में कौन सा कंसिडर किया जाएगा, 128 से लेकर एक सौ इक्यानवे तक, सी से एक सौ बानवे से लेकर 223 तक, और जो डी से होता है वो 224 से लेकर दो सौ उनतालीस, और ई जो होता है वो 240 से लेकर 255। ठीक है, क्लियर हो गया। इसका जो आंसर होगा वो होगा जी क्लास डी। ये आप याद कर लेना, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इनको याद कर लेना, इनमें से क्वेश्चंस बन जाते हैं, ठीक है, एग्जाम में। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्या बोला गया है कि which of the following is a single communication channel that is shared by all the user on the network. इसका यूज आपने व्हाट्सएप में किया होगा बहुत बार, है ना। WhatsApp is also an example of it. What uh, which of the following is a single communication channel that is shared by all the users on the network? Yes, इसका आंसर आएगा जी ब्रॉडकास्ट नेटवर्क। इसका आंसर आएगा broadcast network. Point to point कुछ नहीं है, ठीक है, प्रोटोकॉल होता है set of rules, it mean set of rules. और पैन क्या बताओ, पैन की फुल फॉर्म बता सकता है कोई, क्या होती है जी? What is the full form of PAN? What is the full form of PAN? PAN की फुल फॉर्म क्या होती है जी? आंसर इसका ब्रॉडकास्ट नेटवर्क ही है, इसका बताइए जी। वेरी गुड साहिल, बहुत अच्छे जी। इसकी फुल फॉर्म होती है जी personal area network, पर्सनल एरिया नेटवर्क। जैसे आपने लैन का सुना होगा लोकल एरिया नेटवर्क, मैन का सुना होगा मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, वैन का सुना होगा वाइड एरिया नेटवर्क, वैसे ही पैन होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क, एक कैन होता है जी, ठीक है, campus area network, campus area network, ठीक है, और एक सैन होता है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है भाई, it is most important, that is storage area network, storage area network, storage area network, ठीक है जी। हाँ, वैन भी होता है वाइड एरिया नेटवर्क। देखो लैन, मैन, वैन तो तीनों तीनों तो बहुत कॉमन है, है ना, ये तो बहुत ज्यादा कॉमन होते हैं। इसके अलावा पैन होता है, कैन होता है, सैन होता है, ठीक है। पैन मतलब पर्सनल एरिया नेटवर्क, और इसकी जो एग्जाम्पल होती है that is Bluetooth. Bluetooth example है इसकी, है ना। मान लो मुझे आपसे कोई डेटा चाहिए, अब क्या हम क्या कहते थे पहले पहले कि ब्लूटूथ ऑन कर ले, तो ब्लूटूथ जब ऑन होती थी तो दो कंप्यूटर आपस में कनेक्ट हुए, जब दो मोबाइल आपस में कनेक्ट हुए तो एक नेटवर्क बन गया, है ना। तो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल जो है इसकी वो यही है, ब्लूटूथ, पर्सनल एरिया नेटवर्क की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है जी, which of the following is not a type of database, ठीक है, which of the following is not a type of database. Options हैं हायरार्किकल, रिलेशनल, नेटवर्क, ट्रांजिशन। अगर आपको याद हो तो आई थिंक कल लास्ट क्लास में या उससे लास्ट क्लास में बताया था इसके बारे में सारा मैंने। डीबीएमएस की टाइप्स बताई थी कि चार तरह का होता है जी डीबीएमएस, डेटाबेस कह लो या डीबीएमएस कह लो, ठीक है। हायरार्किकल होता है, बिल्कुल होता है। Relational network most used database है ये, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, मोस्ट यूज्ड डेटाबेस सिस्टम है। नेटवर्क हमारे पास नेटवर्क डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम भी होता है। और ट्रांजिशन, ट्रांजिशन कुछ नहीं होता जी, ट्रांजिशन कुछ नहीं होता है ना, transition is not a database, ठीक है। थोड़ा सा और एडवांस में मैं तो आपको बता देता हूँ, ठीक है। हायरार्किकल मॉडल इस तरीके से होता है, देखो इसे बोला जाता है हायरार्किकल मॉडल, एक पेरेंट मल्टीपल चिल्ड्रन, ठीक है। और जो अपना नेटवर्क होता है, नेटवर्क भी इसी तरीके से, इसको थोड़ा एडवांस वर्जन है कि इसमें क्या है कि एक जो हमारा चिल्ड्रन होगा उसके मल्टीपल पेरेंट भी हो सकते हैं इस तरीके से। ये हो जाएगा हमारे पास नेटवर्क, नेटवर्क डेटाबेस वाला। रिलेशनल क्या होता है, जिसमें सेल्फ की तरह बना होता है इस तरीके से, एट्रीब्यूट्स वगैरह होते हैं, ठीक है, टेबल्स की फॉर्म, टेबुलर होता है ये, ये होता है रिलेशनल। और अगर मैं ट्रांजिशन की बात करूं तो ट्रांजिशन वर्ड जो है ना ये डेटाबेस में नहीं है, ट्रांजिशन वर्ड होता है पावर पॉइंट में। अभी दिखाता हूं, ये पावर पॉइंट ही ओपन करा हुआ है मैंने। ट्रांजिशन बेसिकली क्या होता है, ध्यान से समझना आप सभी ने।
जैसे एक स्लाइड है यहाँ पे, ठीक है, और दूसरी स्लाइड एक और है, ठीक है। तो दोनों स्लाइड्स में जब मैं स्लाइड चेंज करूं तो कुछ ग्राफिक्स अगर बन रहे हो, स्लाइड चेंज करते टाइम अगर कुछ ग्राफिक्स बन रहे हो तो उसको बोला जाता है जी ट्रांजिशन। और ये रहा जी ट्रांजिशन का option. We have multiple types of transition here, बहुत तरह की ट्रांजिशन है, ये देखो, ठीक है। जैसे हनी कॉम सेलेक्ट कर रहा हूं मैं, ठीक है, ये देखो, तो कैसे होगा ये हमारे पास, इस तरीके से, ये देखो, तो ये क्या है, ट्रांजिशन है हमारे पास, ठीक है। जैसे ये पिछला क्वेश्चन था, अगर मुझे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आना है तो कुछ इस तरीके से चेंज होगी हमारी जो स्लाइड है। तो इस पर्टिकुलर चीज को बोला जाता है जी ट्रांजिशन। तो I hope transition भी आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देखो, convert one two six base eight to decimal. Base eight मतलब ऑक्टल, ऑक्टल से मुझे क्या करना है, डेसिमल पे कन्वर्ट करना है, ऑक्टल टू डेसिमल कन्वर्ट करना है। बताइए कितना आंसर आएगा, 84 बेस 10, 83 बेस 10, 86 बेस 10, 87 बेस 10। आता है सॉल्व करना, एक बार ट्राई करो, जिन जिनको आता है मुझे कमेंट में जरूर बताना। आपने 126 ऑक्टल को आपने डेसिमल में कन्वर्ट करना है, ठीक है। 126 ऑक्टल को हमने डेसिमल में यानी कि बेस 10 में कन्वर्ट करना है, तो बताइए कितना आएगा आंसर। दो आंसर आए अभी तक, विजय ने आंसर किया, शोभित ने भी आंसर दिया, दोनों का सी आंसर आ रहा है। We will check it out, पूरा सॉल्व करेंगे, देखेंगे कि किस तरीके से बनता है ये। बताइए शाबाश। देखो जब भी आपके पास ऑक्टल और आपने डेसिमल पे जाना है तो आप क्या करोगे, देखो वन टू सिक्स इनको लिख दिया, यहाँ पे क्या करेंगे, multiply by eight raise to power zero, base eight है ना तो एट की पावर जीरो, यहाँ पे एट की पावर वन, यहाँ क्या आ जाएगा एट की पावर टू। डेसिमल तक जाना तो होता ही बहुत आसान है, अगर बाइनरी टू डेसिमल जाना हो तो क्या करोगे, बाइनरी का बेस क्या होता है टू, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, इस तरीके से। अगर मान लो आप, आपने हेक्साडेसिमल टू डेसिमल तक जाना है तो हेक्साडेसिमल का बेस होता है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन की पावर जीरो, सिक्सटीन के पावर वन, सिक्सटीन की पावर टू, इस तरीके से डेसिमल तक जाने के लिए जो बेस होता है उसकी पावरों के साथ मल्टीप्लाई करना बस। तो आठ का स्क्वायर कितना होता है, चौसठ, चौसठ गुना एक चौसठ हो गया, ठीक है। आठ की पावर एक आठ, आठ गुना दो सोलह, और आठ की पावर जीरो एक, एक गुना छह छह, तो कितना बन गया ये टोटल जी, sixty four plus sixteen eighty plus six eighty six. तो आंसर आएगा हमारे पास एट्टी सिक्स बेस टेन। आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास एट्टी सिक्स बेस टेन, ठीक है। मैंने आपको डेसिमल की सारी कन्वर्जन बता दी है। कल को मान लो इस तरीके से आ जाए, बेस टू को बताओ डेसिमल कितना होगा, तो फिर आप क्या करोगे, इसको टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, ऐसे करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा एट प्लस फोर, जीरो के साथ मल्टीप्लाई होकर तो जीरो ही हो जाएगा, इसको छोड़ दो, और यहाँ पे क्या आएगा वन, तो आंसर आ जाएगा थर्टीन बेस टेन, थर्टीन बेस टेन। उसी तरीके से अगर हेक्साडेसिमल होगा, मान के चलो इस तरीके से आ जाए थर्टी फोर बेस सिक्सटीन है, और इसको आपने क्या करना है, डेसिमल में कन्वर्ट करना है, तो कैसे करोगे, यहाँ पे सिक्सटीन के पावर जीरो से मल्टीप्लाई, यहाँ पे सिक्सटीन के पावर एक से मल्टीप्लाई, तो सोलह तिया अड़तालीस प्लस सोलह की पावर जीरो, यहाँ पे फोर आ जाएगा, तो फिफ्टी टू बेस टेन आ जाएगा। बाकी आगे चल के नेक्स्ट क्लासेस में मैं सारी कन्वर्जन्स करवा दूंगा एक एक क्वेश्चन वाइज करके, ठीक है। तो इस चीज को अपने रिवाइज करते रहना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है हमसे कि in M S Word, in M S Word two zero one zero is the feature for word count is available in proofing under which of the following tab. दो हज़ार दस का जो एम एस वर्ड था जिसमें फीचर था वर्ड काउंट का, is available in proofing under which of the following tab. Word count का जो फीचर था वो किसमें था और अभी भी किसमें है, आज कोई ज्यादा चेंज नहीं हुआ, आज आज भी उसी में ही है। बताइए कौन से टैब में है वर्ड काउंट का फीचर? देखो इंसर्ट में नहीं है, इंसर्ट में वो चीजें आएंगी जो हम इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। वर्ड काउंट हम रिव्यू में यूज करते हैं ना, रिव्यू करने के लिए कि कितने कितने वर्ड काउंट हुआ है, रिव्यू है वो, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा रिव्यू, इसका आंसर आएगा रिव्यू। इसके अलावा थिसारस, थिसारस आपको रिव्यू में मिलेगा। इसके अलावा आपको, आपने अगर कोई चीज ट्रांसलेट करनी है, आपको पता होना चाहिए कि जो वर्ड होता है हमारे पास एमएस वर्ड है, उसमें ट्रांसलेट का फीचर भी होता है, ठीक है। तो वो सारा कुछ भी रिव्यू में मिलेगा। इसके अलावा ग्रामर चेक करनी है, ठीक है, ग्रामर चेक करनी है, उसके लिए भी आप किस में जाओगे, रिव्यू में जाओगे। तो ये सब कुछ आपको रिव्यू टैब में मिलने वाला है। समझ गए बात को जी। नेक्स्ट देखो जी, नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, which among the following can control the look of your entire presentation including font, colour, background, effects and everything else. Post code nine three nine का क्वेश्चन है जी ये। इसका क्या आंसर है? सिंपल क्वेश्चन है बिल्कुल, ये तो बिल्कुल ही बेसिक क्वेश्चन है। थिसारस मैंने आपको समझा दिया था, रिव्यू टैब में होता है ये, और इस, इसमें क्या होता है आपके सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, ये चीजें रहती हैं। पावर पॉइंट की बात हो रही है, ठीक है, जहां प्रेजेंटेशन की बात आती है वहां पे किसकी बात होती है, पावर पॉइंट की, ठीक है।
इसका जो आंसर होगा वो होगा जी स्लाइड मास्टर। वैसे होता स्लाइड मास्टर ही, हम इसको मास्टर स्लाइड बोलते हैं, जहां पे हर एक चीज सेम सेम रहती है। आप देख रहे हो ना कि हर हर एक स्लाइड सेम है, हर एक स्लाइड देखो सेम तरीके से है। तो ये क्या है, स्लाइड मास्टर का यूज किया गया है यहाँ पे। वैसे मैंने किया नहीं है इसमें स्लाइड मास्टर का यूज, लेकिन जब स्लाइड मास्टर का यूज भी करेंगे तो सेम इसी तरीके से ही होगा। जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें मैं स्लाइड मास्टर का यूज करके आऊंगा, ठीक है। हम उसको मास्टर स्लाइड बोल देते हैं कि मान लो अगर मैंने यहाँ पे लोगो लगाया है तो हर एक हर एक स्लाइड पे यहीं पे लोगो लोगो रहेगा, ठीक है, समझ गए। अच्छा आप मुझे ये बताइए, स्लाइड शो करने के लिए शॉर्टकट की क्या होता है? स्लाइड शो के लिए शॉर्टकट की बताइए क्या होता है? शाबाश। पावर पॉइंट में स्लाइड शो के लिए शॉर्टकट की, कॉपीराइट के लिए नहीं, हाँ यूज कर सकते हैं ऑब्वियसली, बिल्कुल कर सकते हैं, कॉपीराइट के लिए भी होता है। एक्चुअली होता क्या है, स्लाइड मास्टर का यूज क्यों किया जाता है? बेसिकली देखो, लोगो लगाया मैंने अपना तो वो हर एक स्लाइड पर रहेगा, ठीक है, और अगर कोई और मान लो मेरी स्लाइड्स यूज करता है तो वो लोगो वहां रहेगा। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, अगर मान लो कोई मेरी स्लाइड कॉपी भी कर रहा है तो जैसे स्लाइड शो, जैसे स्लाइड मास्टर पे लोगो लगा है वैसे हट भी सकता है, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। एक क्लिक पे पूरी पूरी की पूरी स्लाइड्स पे ये सब रिमूव भी हो जाता है, एवरीथिंग इज पॉसिबल। तो कॉपीराइट का कोई ज्यादा पंगा नहीं है इसमें। बट आपने देखा होगा कि जो कई बार बुक्स वगैरह भी प्रिंट आउट हुई होती हैं, या कोई कोई भी प्रेजेंटेशन अगर हुई हो, आपने देखी हो, पीपीटी देखी हो, अगर कोई एक पर्टिकुलर चीज हर एक स्लाइड पे सेम जगह पे है तो समझ लो स्लाइड मास्टर का यूज किया गया है, तब स्लाइड मास्टर का यूज होता है, ठीक है जी। हाँ, स्लाइड शो का जो शॉर्टकट की होता है that is F five, function key, fifth function key F five, ठीक है। चलिए next question, what is a hyperlink? I think these are also, this is also discussed in the class. अब हाइपरलिंक का किसी को भी डाउट नहीं होना चाहिए। Shortcut key is control plus K. इनमें से क्या होता है हाइपरलिंक? What is hyperlink? इनमें से क्या होता है जी हाइपरलिंक? बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे जी। Option A is the correct answer, A option बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जब हम हाइपरलिंक बनाते हैं तो उसमें कोई भी फोल्डर भी लगा सकते हैं, कोई वेबसाइट का लिंक कुछ भी लग सकता है ना, तो वो क्या करता है, आपको रीडायरेक्ट कर देता है दूसरे फोल्डर या फिर पेज के ऊपर, ठीक है जी। It is a text और image that you can click on on to jump to a new document and page. तो किसी पे भी नए नए डॉक्यूमेंट पे रीडायरेक्शन को के लिए हम क्या करते हैं, हाइपरलिंक का यूज करते हैं। और जब भी हम कोई हाइपरलिंक बनाते हैं तो उसका कलर क्या होता है? हाँ जी, जब भी कोई हाइपरलिंक बनता है तो उसका कलर क्या होता है?
यस, कलर क्या होता है? ब्लू। ये भी क्वेश्चन बन सकता है ना कि कलर क्या रहेगा, ब्लू कलर। अच्छा, इट uh, लिखा हुआ है it's a collection of directory of web pages. इसको क्या बोलते हैं जी? वेब पेजेस की कलेक्शन को क्या बोला जाता है? वेब पेजेस की कलेक्शन को क्या बोला जाता है? वेरी गुड, इसको बोला जाता है वेबसाइट। तो वेबसाइट क्या होती है? It is a collection of web pages, it is a collection of web pages. अब नेक्स्ट बताइए, होम पेज होता है साइट का, वो यूजुअली कौन सा पेज होता है? जो होम पेज होता है किसी भी साइट का, वो कौन सा पेज होता है? Which page, which web page of a site is called as home page? Yes, इस ये होता है first page of website, first page. जो फर्स्ट पेज होता है यूजुअली उसको ही क्या बोला जाता है? होम पेज बोला जाता है। ठीक है, और तो नहीं रहा कुछ, बस यही है इसमें। Next is identify the odd terms among the following groups. Identify the odd among the following groups. इनमें से कौन सा भाई ऑड है? ऑप्टिकल फाइबर, ऑप्टिक फाइबर कह सकते हो, या फिर coaxial cable, twisted pair wire, microwaves. Microwaves, बिल्कुल जी, इसका आंसर आएगा जी माइक्रोवेव। ठीक है जी, क्योंकि rest of the three are guided media, ये गाइडेड मीडिया है and this is unguided media. ठीक है, और ये होता क्या है? ट्विस्टेड पेयर वायर क्या होती है? जो टेलीफोन लाइन होती है हमारी, जिसमें दो वायर्स एक साथ चलती हैं, ट्विस्ट है ना, दो वायर्स वाली जो होती है ट्विस्टेड पेयर जो होती है। कोएक्सियल केबल कौन सी होती है? अगर आपने, अगर आप मान लो पच्चीस छब्बीस साल के हैं या बीस बाईस साल के भी हैं, तो आपको पता होगा कोएक्सियल केबल का भी, जो केबल की तार नहीं होती थी, केबल केबल होती थी पहले पहले, है ना, जो बाहर कहीं एंटीना लगा हुआ आपकी केबल आई हुई है, सो डेली जो हर महीने सौ सौ रुपये इकट्ठा करने आते थे, केबल की जो तार होती है उसको बोला जाता है कोएक्सियल केबल। बीच में कॉपर की वायर, उसके ऊपर इंसुलेशन, उसके ऊपर एक जाली लगी होती थी, उसके ऊपर फिर एक ब्लैक कलर की इंसुलेशन, उसको बोला जाता है coaxial cable, coaxial cable. Optical fibre जो आज हम यूज कर रहे हैं हाई इंटरनेट के लिए, ठीक है, वो क्या है? ऑप्टिकल फाइबर है, इसमें फाइबर ग्लास का यूज किया गया है और डेटा जो है वो स्पीड ऑफ लाइट की लाइट से ट्रेवल करता है इसमें। तो ये अभी अभी तक हम इसको कह सकते हैं कि बहुत फास्ट है ये, it is the fastest among the data transfer. जो फोर जी फाइव जी जो हम लगाते हैं आजकल hundred M B P S, two hundred M B P S वाली जो स्पीड है वो ऑप्टिक फाइबर ही है सारे के सारे। ठीक है, नेक्स्ट देखो जी, in which generation which in second generation which type of primary memory was used to store data. कौन सी जनरेशन में प्राइमरी मेमोरी जो है उसका जो डेटा है स्टोर किया जाता है, इनमें से कौन से में से? Paper tapes, IC, magnetic core, magnetic tape.
सेकेंड जनरेशन में जो स्टोरेज का जो था प्रोसीजर, जो सेटअप, वो इसमें से किसमें से किया जाता था? देखो जो फर्स्ट जनरेशन थी ना उसमें थे मैग्नेटिक ड्रम्स, ठीक है। जो सेकंड जनरेशन थी उसमें क्या आ गए, मैग्नेटिक कोर। ये सेकंड जनरेशन, यही इसका आंसर है। आईसी तो इंटीग्रेटेड सर्किट्स हैं, ये तो प्रोसेसर का, प्रोसेसर का काम करते हैं, स्टोरेज का नहीं करते। मैग्नेटिक टेप तो आपने अपनी जिंदगी में भी देखी होंगी, थोड़ा पुराना, पुराने टाइम की अगर बात करोगे तो देख ली होंगी आपने बिल्कुल। सेकंड जनरेशन में जो प्रोसेसर का काम था वो ट्रांजिस्टर करते थे। पहले वाले में क्या होता था, फर्स्ट जनरेशन में प्रोसेसिंग के लिए किसका यूज किया जाता था, किसका यूज किया जाता था? पहली जनरेशन में सर्किट कौन सा था, पहली जनरेशन में सर्किट कौन था, कौन सा था? दोनों तो नहीं होते थे, नहीं मैग्नेटिक टेप्स जो थर्ड जनरेशन में आए थे मेरे ख्याल से तो, बाकी कोई नहीं, चेक कर लेंगे एक बार, हो सकता है कि सेकंड के एंड तक आ, आ गई हो। वैक्यूम ट्यूब सेकंड जनरेशन में क्या आया था, magnetic core for memory and transistor, transistor आ गए थे सेकंड जनरेशन में, ठीक है। थर्ड में फिर आईसी आने शुरू हो गए थे, integrated circle, integrated circuits, medium scale integration और लार्ज स्केल इंटीग्रेशन पे, ठीक है ना। फोर्थ जनरेशन में फिर वीएलएसआई आया था, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। चलो नेक्स्ट देखो जी, इस तरीके से ये देखो, ये एक फोटो लगाई हुई है, ये मैग्नेटिक कोर है। आजकल तो आपने देखा होगा कि मेमोरी के लिए तो एक चिप्स ही आती है बस, एसएसडी की बात कर लो या एचडीडी भी क्या छोटी सी एक ड्राइव आती है, लेकिन पहले इस तरीके से होता था पूरा मेमोरी का। और ये सेकंड जनरेशन की बात हो रही है, पहली जनरेशन में तो इससे भी बड़ी थी और मेमोरी का साइज कोई ज़्यादा नहीं था, I think one M B था सेकंड जनरेशन में, कोई ज़्यादा साइज नहीं था इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जी क्या लिखा हुआ, what is the base और radix of hexadecimal number system. ये बोल ही दिया था मैंने पहले भी, बेस पूछा हुआ है, हेक्साडेसिमल नंबर का बेस क्या होता है? Yes 16, this is binary, this is octal, this is decimal. इसके ऊपर तो मैं एक अलग से लेक्चर लूंगा जिसमें पूरा आपको बता दूंगा कि कन्वर्जन कैसे करते हैं, क्योंकि आजकल हर क्वेश्चन, हर पेपर में इसके ऊपर क्वेश्चन बन ही रहा है हेक्साडेसिमल, ठीक है जी। क्वेश्चन और क्या बन सकता है इसमें, which of the following, which of following is not a hexadecimal number.
तो इस तरीके से आ जाएगा two three A five nine H three five F nine nine B. क्या आंसर रहेगा भाई इसका? हाँ जी, यस, जो हेक्साडेसिमल कैरेक्टर्स होते हैं that is zero to nine, zero to nine and A to F, यही होते हैं। एक बार चेक करना जरा, zero to nine and A to F, ठीक है। जीरो टू नाइन दस तक हो जाएंगे, फिर A B C D E F, है ना, तो सो टोटल सिक्सटीन करेक्टर हो जाएंगे ए टू एफ तक। तो जो एफ के बाद एच लिखा हुआ है यहाँ पे, इसका मतलब यही इसका करेक्ट आंसर होगा। ये भी हेक्साडेसिमल नंबर होता है, ये भी होता है और ये भी होता है। A considered as eleven, sorry A considered as ten, H F as sixteen, sorry fifteen और बी एज इलेवन, इनका अलग अलग होते हैं, ठीक है ना। इस तरीके से हम इसको कंसिडर करते हैं। चलिए नेक्स्ट देखो, which type of computer could be found in a digital watch. जो डिजिटल वॉचेस होती है सबने पहनी होंगी, जैसे ये वॉच है, देख रही होगी आपको, तो इसमें बताओ कौन सा कंप्यूटर लगा हुआ है? Main frame, super computer, notebook computer, embedded computer. हालांकि ऑप्शंस बहुत बेकार हैं इसमें, ऑप्शंस को और भी ठीक किया जा सकता था, ऑप्शंस को एलिमिनेट करके भी आप आंसर निकाल सकते हैं, क्योंकि मेन फ्रेम तो नहीं है, सुपर कंप्यूटर भी नहीं है, अब तुक्का ही मारना है दोनों में से कोई एक, या फिर अगर आपको पता हो नोटबुक कंप्यूटर का तो वो भी नहीं है। इसका जो आंसर होगा दैट इज एम्बेडेड कंप्यूटर, ठीक है। हाईली स्पेसिफिक टास्क को करने के लिए, स्पेसिफिक टास्क को करने के लिए एम्बेडेड कंप्यूटर का यूज किया जाता है। जैसे इसमें एम्बेडेड कंप्यूटर लगा हुआ है, ठीक है। आजकल तो आईओटी भी, आईओटीज भी आ चुकी है ना, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, तो इसमें भी क्या है, एम्बेडेड कंप्यूटर्स का यूज किया जाता है ना। आपके पास कोई डिजिटल कैमरा है, डिजिटल कैमरा है, उसमें भी एम्बेडेड कंप्यूटर का ही यूज किया गया होगा, है ना। लगभग आजकल हर जगह ही एम्बेडेड कंप्यूटर्स का यूज किया जाता है। इवन आपकी कार्स में जो इंटरनेट इनसाइड वाली कार्स होती हैं उनमें भी एम्बेडेड कंप्यूटर्स का ही यूज किया जाता है। हाँ, वॉशिंग मशीन बिल्कुल आईओटी में आ जाती है ना, वॉशिंग मशीन, माइक्रोवेव, आजकल तो एसीज में भी आने वाले टाइम में हर एक में होगा देखना, हर एक इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक मशीन उसमें आपको आप मिल, देखने को मिल जाएगा, फ्रिज वगैरह में भी, वॉशिंग मशीन में तो है ही है बिल्कुल। चलिए, तो ये थे दोस्तों हमारे 15 क्वेश्चंस। आई होप आपको समझ आ गए होंगे और एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी थोड़ा सा क्लियर होगी होगी। अब नेक्स्ट क्लासेस से लेवल थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे, ठीक है। आपने भी पढ़ना है, आंसर आप बहुत अच्छे देते हो और मैं चाहता हूं कि इसी तरीके से आंसर आपके आते रहें और एग्जाम तक हम जितने भी क्वेश्चंस होते हैं सबकी प्रैक्टिस कर लें एक एक करके, ठीक है। तो आई होप आज की क्लास अच्छी लगी होगी सबको, अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दो भाई, एक्सेल का आज हुआ एक क्वेश्चन, धीरे धीरे होते रहेंगे ना, सारे सारे होते रहेंगे, फंक्शन फंक्शन सारे हो जाएंगे उसमें, ठीक है। तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें दोस्तों, ठीक है। और नया चैनल हम लेके आए हैं स्पेशली इन एग्जाम्स के लिए, क्लरिकल, JOIT, सब इंस्पेक्टर और अपना हाई कोर्ट क्लर्क का जो पेपर होता है। और इसके अलावा टीजीटी का भी अगर आप कर रहे हो कमीशन वगैरह का, तो उसके लिए भी एक अलग चैनल बनेगा अब, और उसमें ही हम लाइव सेशन कर करा करेंगे, ठीक है। उसकी इन्फॉर्मेशन बहुत जल्द टेलीग्राम पे हम दे देंगे, आपने वो चैनल सब्सक्राइब कर लेना है एक बार। Okay, thank you very much, see you in the next class, thank you.